आज के दिन का दूसरा मैच खेला जाएगा अरुण जेटली स्टेडियम में, जो होने वाला है दिल्ली और हैदराबाद के बीच में। यहाँ पे हमारे फैंस पहुंच चुके हैं जिन्होंने जीते थे 10 लकी टिकट्स। बिल्कुल सही सुना है आपने, इस मैच में Fantasy Counsel की टीम ने किया था एक फ्री गिव अवे और हम दिल्ली में मैच और आपको फ्री टिकट्स ना दे, ऐसा कभी हो सकता है? अब आप सोचो जब 6 तारीख को, मतलब 6 मई को, 6 को ही है ना, हाँ, आरसीबी और दिल्ली का जब मैच होगा उसके टिकट्स में अगर आपको मिल जाए मैच देखने का मौका, तो इससे बढ़िया मौका फिर कहां मिलेगा? मिलेगा किनको? हमारे सभी सब्सक्राइबर को ये मौका मिलेगा। पर पहले आज के मैच की बात कर लेते हैं। आज खेला जाने वाला है हैदराबाद और दिल्ली के बीच में ये मैच। क्या फिर से दिल्ली बाजी मारने वाली है इस मैच में और जीतने वाली है? क्योंकि पिछली बार दिल्ली ने थोड़ा सा एक फेरबदल किया और अपने 16 साल बाद इन्होंने 150 से नीचे का स्कोर डिफेंड किया। ऐसा कभी नहीं किया था आईपीएल में इन्होंने। बहुत बड़ी बात है, बहुत मायने रखती है ये चीज, पहली बार हुआ था ये। तो क्या आज फिर से लो स्कोरिंग मैच होगा? अरुण जेटली स्टेडियम मेरे बगल में ही है भैया, मैं आपको पिच रिपोर्ट भी बताऊंगा, क्या होने वाला है इस मैच में ये भी बताऊंगा। और साथ ही साथ जो आए हैं चैनल पे नए, अब अपने प्यारे प्यारे हाथों से जरा कर ले सब्सक्राइब, बेल आइकन को करें प्रेस, क्योंकि जब आप करेंगे प्रेस तभी तो आपके एकदम बिल्कुल कपड़े अच्छे लगेंगे। ये तो उल्टी बात हो गई वैसे यार, ये बात सही है, अगर जेन्युइनली सोचा जाए हमारे कपड़े कब अच्छे लगते हैं? जब हम उन्हें प्रेस कर लेते हैं एकदम चकाचक शाइन मारते हुए जेन्युइन। तो अब आपको करना क्या है, यहाँ पे भी बेल आइकन एक प्रेस कर लो और साथ ही साथ सब्सक्राइब कर दो। हमारा वेरीफाइड यूट्यूब चैनल 3 लाख से ऊपर मार दिए हैं, उसका पार्ट बनो ना। क्यों अभी तक पीछे हो, क्यों पड़े हो चक्कर में जब आपके साथ है Fantasy Counsel और कोई नहीं है अपनी टक्कर में? तो अभी कभी कर लो सब्सक्राइब, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करने के बाद ज्वाइन कर लेना टेलीग्राम चैनल। लेकिन उससे पहले आपको बता देता हूं कि दिल्ली की प्लेइंग 11 क्या रहने वाली है। इस वीडियो में ग्रैंड लीग से लेके स्मॉल लीग पूरी वीडियो देख लो। ग्रैंड लीग तुम्हारी, स्मॉल लीग तुम्हारी, तुम्हारा कोई जवाब नहीं, तुम्हारी कोई टक्कर नहीं, पक्की बात है। दिल्ली का खेमा, जहां पे दो नए इंसिडेंट हो चुके हैं। एक तो दिल्ली वालों के बल्ले चुरा लिए, जिसमें मार्श के बल्ले चुरा लिए और यश धुल के बल्ले चुरा लिए, और साथ ही साथ लड़की छेड़ दी इन्होंने, पता नहीं छेड़ी किसने ये नहीं पता, लेकिन छेड़ दी इन्होंने। ये दिल्ली वाले होते ही बदतमीज है कभी कभी तो, ना, नाक मत कटाओ। चलो दिल्ली की प्लेइंग 11 पे आ जाते हैं। डेविड वार्नर, फिल सॉल्ट ये करने वाले हैं ओपनिंग, फिर आते हैं Mitchell Marsh, Manish Pandey, Sarfaraz Khan, Axar Patel, Ripal Patel, Kuldeep Yadav, Ishant Sharma, Mukesh Kumar, Anrich Nortje. Team अब अच्छी हो गई है। यहाँ पे बस अगर एक बंदे की कमी है तो मैं बोलूंगा इनके पास एक बड़ा फिनिशर नहीं है। हालांकि अक्षर पटेल अच्छा कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि अच्छा नहीं कर रहे, काफी अच्छा कर रहे हैं, लेकिन स्टिल एक बड़े फिनिशर की मुझे यहाँ पे कमी नजर आती है। बट पृथ्वी शॉ चल ही नहीं रहे तो उसमें हम भी क्या कर सकते हैं, वरना ये क्या कर सकते थे। दिल्ली वालों को ये अच्छी लगेगी बात कि सॉल्ट ये भी नहीं चल रहा बंदा बल्ले से, चल गया तो वेल एंड गुड, वरना फिर वापस पृथ्वी शॉ पे स्टक करो, उसे वापस ओपन कराओ, रोवमैन पावेल को खिलाओ, यहाँ पे सरफराज खान अपना तुम्हें कीपर मिल ही जाता है।
मैं कुछ ऐसा सोचना पड़ेगा यार, रिपल पटेल से वो कराओ और सरफराज को बाहर करो, कुछ सोचना पड़ेगा यार दिल्ली वालों को। इनका फिनिशिंग गेम बुरा है, टॉप फोर तो फिर भी बहुत अच्छा है, अगर मैं देखूं तो बहुत ही अच्छा है टॉप फोर। चलो अब हम अपने काम पे आ जाते हैं। डेथ में, पावर प्ले में और मिडल ओवर में कौन बॉलिंग कराएगा? एनरिक नॉर्किया, मुकेश कुमार, ईशांत शर्मा, ये आपको मिलने वाले हैं पावर प्ले में। मिडल ओवर्स में मिलेंगे कुलदीप यादव और साथ ही साथ अक्षर पटेल। ये तो आज आपको पावर प्ले में भी नजर आ जाएंगे अक्षर पटेल, बहुत हाई चांसेस है। तो ये रहने वाला है दिल्ली का खेमा। अगर इसमें कोई चेंजेस होता है मैं आपको बता दूंगा। प्लेइंग इलेवन छोड़ो, मेरी स्मॉल लीग टीम में भी अगर कोई चेंज हुआ, आप सभी को ये काम करना है, अब भी के अब भी करना है, बहुत ध्यान से सुन के। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का मैंने लिंक डाला हुआ है। हम सब पढ़े लिखे लोग हैं, हम सब समझदार लोग हैं, सबको पता है डिस्क्रिप्शन किधर होती है यूट्यूब की। वहां जाएं, सी मोर पे टैप करें, लिंक पे टैप करें, लैंड करोगे टेलीग्राम में सीधा हमारे टेलीग्राम चैनल पे, उसको ज्वाइन कर लेना है। ज्वाइन इसलिए करना है क्योंकि वहीं पे मेन खेल हो जाता है। जब मान लो प्लेइंग इलेवन में चेंज हो गया या स्ट्रेटेजी में चेंज हो गया या पिच में चेंज हो गया, उस केस में कहां भागे फिरोगे? अपने एक फोन में देखो क्या टीम डालना और खेल दो। पिच रिपोर्ट भी बताता हूं, वो भी आपके बहुत काम आ जाएगी। हमेशा बताता हूं, हमेशा प्लेइंग इलेवन बताता हूं, सारी चीजें एक फोन के अंदर आपको मिल रही है। तो आप भी समझदार बने, सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन करें। स्टैट्स देखते हैं दिल्ली वालों के, हालांकि निकम में कुछ नहीं कर रहे बट फिर भी दो मैच तो जीत ही लिए। डेविड वार्नर लास्ट पांच टी ट्वेंटी अच्छे जा रहे हैं इनके, चार मैच में हेड टू हेड में 121 रन है, एक बार 92 not out आ थे, पिछली बार मैच में 21 रन मारे। वेन्यू पे इनके 34 मैच में 970 रन है, दिल्ली में बहुत पेलते हैं। फिलिप सॉल्ट का बहुत अच्छा रिकॉर्ड है, हेड टू हेड का जीरो, वेन्यू रिकॉर्ड भी बहुत अच्छा है, पूरे पांच रन का। तो अगर आप देखेंगे उल्टे अक्षर तो 50 मार रखी है फिलिप सॉल्ट ने। मिचेल मार्श दो मैच 35 रन एक विकेट ले रखा है, वेन्यू पे चार मैच में 19 रन तीन विकेट ले रखे हैं। ये भी मजाक नहीं हो रहा है। मिचेल मार्श जिस दिन फॉर्म में आगे दिल्ली खड़ी हो जाएगी, ये बात भी पक्की, और आज वो चीज हो सकती है। मनीष पांडे लास्ट पांच टी ट्वेंटी अच्छी बैटिंग करी है, थोड़ा थोड़ा मिडल ऑर्डर को सॉलिडिटी मिलने लगी है, तो इन्हीं की वजह से वेन्यू पे 16 मैच में इनके 377 रन है। सरफराज खान, सरफराज धोखा नहीं देगा, खूब दे रहा है, रज के धोखा दे रहा है हमारा सरफराज खान। वो बंदे जो बोलते हैं ना कि यार सरफराज खान को मौका मिलना चाहिए, बुला लेना चाहिए, डब्ल्यूटीसी का वो है, भाई मौका मिला है। देखो मैं मानता हूं कि आईपीएल की परफॉर्मेंस से सिलेक्शन सबसे गलत चीज है, सबसे खराब चीज है। केएल राहुल ने तो बहुत बड़े फ्रॉड कर रखे हैं हमारे पूरे इंडिया के साथ, हर बार आईपीएल की परफॉर्मेंस पे सेलेक्ट हो जाते हैं भाई साहब, और टी ट्वेंटी में जितने वर्ल्ड कप इंडिया को हरवाए हैं, जितने घटिया स्टार्ट दिए ना उस बंदे ने, दिल दुखता है यार। हमें भी अच्छा लगता था वो प्लेयर, लेकिन फिर भी दिल दुखता है जब इंडिया वर्ल्ड कप में अपना मुंह पिटवा के आ जाती है। पहले ओवर उन्नीस ओवर का मैच होता है इंडिया के लिए, बीस का आपके लिए होता होगा, क्योंकि एक ओवर तो भाई साहब मेड इन खेलते हैं। तो वहां पे दिल दुखता है, बुरा लगता है कि यार जब हमारे पास देश में इतने अच्छे खेलने वाले बंदे हैं तो क्यों शिखर धवन को बाहर बिठा के केएल राहुल से ओपन कराना सबसे बड़ी बेवकूफी। जब हमें फैंटेसी इन्फ्लुएंसर्स जितने भी हैं, सारे स्पोर्ट्स एनालिस्ट जितने भी हैं, सबको समझ आता है, बीसीसीआई के समझ नहीं आता।
और सरफराज खान आईपीएल में मौका मिला है, अभी तक कोई अच्छी परफॉर्मेंस नहीं आई है, कुछ भी अच्छी बैटिंग नहीं आई है। दस, तीस, चार, छत्तीस, सत्ताईस, बहुत खराब परफॉर्मेंस है, इस वजह से इनका भी सिलेक्शन नहीं हुआ। तो अब ये खेल है, यहाँ पे इमोशन से ज्यादा प्रैक्टिकल होना पड़ता है। अक्षर पटेल ये है बंदा फॉर्म में, हेड टू हेड में आठ मैच छह विकेट, वेन्यू पे पंद्रह मैच में तीन सौ चार रन और तेरह विकेट, ये बंदा डिजर्व करता है टीम में जगह। बैटिंग भी इतनी अच्छी कर ली, बॉलिंग भी इतनी अच्छी कर ली, चाहे स्पिन का विकेट हो चाहे फास्ट का विकेट हो, हर जगह परफॉर्म कर रहा है। रिपल पटेल लास्ट पांच टी ट्वेंटी, मैं टेस्ट मैच में नहीं कह रहा हूं अक्षर पटेल की जगह, मैं टी ट्वेंटी की बात कर रहा हूं। लास्ट पांच टी ट्वेंटी रिपल पटेल के भी एवरेज गए हैं। कुलदीप यादव के हेड टू हेड में दो ही विकेट है, वेन्यू पे इनके सात मैच में सात विकेट है, तो एक विकेट मैं ले लेता हूं, ये वाली कहानी है। फिर आते हैं ईशांत शर्मा, बारह मैच में तेरह विकेट ले रखे हैं, पांच मैच में चार विकेट हैं हेड टू हेड में। उसके बाद मुकेश कुमार पिछले गेम में अच्छा बढ़िया ओवर कराया था इन्होंने, और वेन्यू पे तीन मैच में चार विकेट। एनरिक नॉर्किया, इनके नाम विकेट नहीं है बट विनिंग स्पेल जरूर इनके नाम है। एनरिक नॉर्किया छह मैच में छह विकेट, और दिल्ली आते ही ये चार मैच में पांच विकेट ले जाते हैं, तो दिल्ली में तो ये बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। एसआरएच की प्लेइंग इलेवन, वापस इन्होंने एक चीज अच्छी कर ली कि मयंक अग्रवाल को ओपनिंग पे भेज दिया हैरी ब्रूक के साथ। हैरी ब्रूक भाई पक्का मिस एंड हिट प्लेयर है, चल ये पता है इसकी कोई प्रिडिक्शन नहीं है, ये बंदा भी ऐसा है, चौदह मैच खेलूंगा, चार पांच में चलूंगा, नौ दस में फ्लॉप हूंगा, ये है भाई इसकी प्रिडिक्शन, सीधी सीधी सुन लो। Rahul Tripathi, Aiden Markram, Abhishek Sharma, Heinrich Klaasen, Marco Jansen, Bhuvneshwar Kumar, Mayank Markande, Umran Malik और टी नटराजन, ये रहने वाला है एसआरएच का खेमा। पावर प्ले में दिखेंगे आपको नटराजन के साथ भूवी और मार्को येंसन। मिडल ओवर्स में आ जाएंगे मयंक मार्कंडे और उमरान मलिक, बाकी रहे सहे ओवर फेंकेंगे एडन मार्करम। एडन मार्करम आज ज्यादा ओवर कराएंगे क्योंकि वॉशिंगटन सुंदर रूल्ड आउट हो चुके हैं, तो यहां पे किसके ओवर बन गए? सीधे सीधे मार्करम के ओवर। इस चीज का सारे लोग ध्यान रखना। अब करते हैं इनके स्टैट्स की बारी। दिल्ली के खिलाफ पिछली बार सात रन और बहुत स्ट्रगल कर गए, एक सौ के अलावा सारे फ्लॉप है। मयंक अग्रवाल पिछले मैच में अच्छे 49 बनाए और ये दिल्ली के खिलाफ रन बनाता है। आप देखोगे दस मैच में वेन्यू पे भी एक सौ बहत्तर रन है और हेड टू हेड में दिल्ली के खिलाफ हर बार रन है मयंक अग्रवाल के। राहुल त्रिपाठी दो मैच में सैंतीस रन, तीन मैच में बयासी रन, तो वेन्यू पे भी खराब है, हेड टू हेड में भी खराब परफॉर्मेंस है। उसके बाद आते हैं एडन मार्करम, जो बॉलिंग से आज ज्यादा अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं इस मैच में। हेड टू हेड में दो मैच में पैंतालीस रन, जीरो विकेट है, पिछले मैच में चल नहीं पाए थे। अभिषेक शर्मा का भी यही चलता है, पांच मैच बीस रन, ये दिल्ली से खेल चुके हैं, इस ग्राउंड से फैमिलियर है। फिर आते हैं एनरिक क्लासेन, इकतीस रन मारते पिछली बार, वेन्यू पे तीन रन है और लास्ट पांच टी ट्वेंटी में इनके डाउन के हिसाब से अच्छा स्कोर है, एवरेज भी अच्छी है। मार्को एंसन को मार पड़ी थी सत्ताईस रन, भुवनेश्वर कुमार को मिले थे पिछले मैच में दो विकेट, ग्यारह पे दो, डेथ में इन्होंने विकेट लिए थे, पच्चीस पे एक, इक्कीस पे जीरो, पच्चीस पे दो, बयालीस पे दो और वेन्यू पे नौ मैच में इनके बारह विकेट हैं। फिर आते हैं मयंक मार्कंडे, जिन्होंने हेड टू हेड में कुछ नहीं किया था और तीन मैच में अभी तक इनके इस वेन्यू पे चार विकेट है। उसके बाद उमरान मलिक दो मैच खेले हैं दिल्ली के खिलाफ, कभी विकेट नहीं ले पाए।
और नटराजन ने एक जो पिछला मैच खेला उसमें एक विकेट और वेन्यू पे एक विकेट। अरुण जेटली स्टेडियम में मैच होने वाला है, डिसेंट स्कोरिंग ग्राउंड है, डायमेंशंस बहुत ही छोटे हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको एक चीज बताता हूँ, सूखा विकेट है यहाँ का थोड़ा। यहाँ पे जनरली स्पिन को असिस्टेंस मिल जाती है, बट यहाँ पे काफी दिन से बारिश नहीं हो रही है। अब बारिश नहीं हो रही है तो ग्राउंड अच्छा हो रहा है, धूप अच्छी निकल रही है दिन में, तो हार्ड हो जा रही है पिच। रात का ये मैच होने वाला है, आप एक डिसेंट स्कोरिंग नहीं 170 पार का मैच भी आप यहाँ पे देख सकते हो। हालांकि दोनों का बैटिंग लाइनअप बहुत खराब है, 170 पार आपको फिर भी नजर आ जाएंगे। और सेकंड हाफ में और अच्छा हो जाएगा क्योंकि दिल्ली में ड्यू फैक्टर आ ही जाता है, बहुत ड्यू हो जाता है ग्राउंड पे, तो इस चीज का ध्यान रखना। कुछ मैचेस उठाएं, के के आर एक सौ सत्ताईस, दिल्ली एक सौ अट्ठाईस, बहुत मुश्किल से चेज हुआ था ये स्कोर, 16 विकेट गिरे थे, 10 स्पिनर्स को मिले थे। यहाँ स्पिनर्स को अब हेल्प है। डीसी एक सौ बहत्तर, मुंबई एक सौ तिहत्तर, बाद में ये मैच भी फंसा था। दिल्ली एक सौ बासठ, गुजरात एक सौ चौसठ, ये मैच भी एंड तक गया था, 12 विकेट, मतलब एंड तक मैच जाते हैं। और फर्स्ट बैटिंग करके भी फायदा है, सेकंड चेस करके भी, दोनों तरफ से आप अपना फायदा उठा सकते हैं अगर आप एक अच्छी यूनिट हैं। कल संजू सैमसन ने करके नहीं दिखाया गया चेन्नई के खिलाफ। सात में से दो जीती है एसआरएच की टीम। एमवीपी एन के Aiden Markram, top three batters हैं क्लासेन, मार्करम और अग्रवाल। टॉप थ्री बॉलर में आते हैं उमरान, मार्कंडे और भुवनेश्वर कुमार। बेस्ट नॉक आई थी अग्रवाल की पिछले मैच में, वॉशिंगटन सुंदर का स्पेल था बेस्ट स्पेल। एसआरएच दो सौ उन्नीस पे दो, डीसी एक सौ इकतीस, ये था इनका बेस्ट मैच। फिर आते दिल्ली की तरफ, MVP Axar Patel without a doubt, सात मैच में पांच ये हारे हैं, दो ये जीते हैं। उसके बाद आते हैं top three batters Warner, Marsh, Patel, और टॉप थ्री बॉलर्स में आते हैं पटेल, यादव, एनरिक नॉर्किया। फिर सबसे बेस्ट नॉक आई थी डेविड वार्नर के बल्ले से 92 की, बेस्ट स्पेल आया था एनरिक नॉर्किया का दो विकेट का, और दिल्ली जब आठ विकेट से जीती थी, इनका ये था बेस्ट मैच। इस मैच में एक और चीज मैं बताता हूं कि आपको दस प्लेयर बताता हूं जिसमें से सात आठ आपको ड्रीम टीम में मिलेंगे। Mayank Agarwal, Heinrich Klaasen, Aiden Markram, David Warner, Axar Patel, Bhuvneshwar Kumar, Mayank Markande, Kuldeep Yadav, Anrich Nortje, Axar Patel. ये दो बार नाम क्यों आए? फाइव बैट्समैन है, फाइव बॉलर्स है, ये दोनों में आते तो नौ प्लेयर हो गए हैं। समझ गए आप? ये प्लेयर गारंटेड आपको मिलने वाले हैं ड्रीम टीम में। इनके बीच में अभी तक बाईस मैच हुए, ग्यारह ग्यारह एक तरीके से फाइनल है, जो जीतेगा वो लीड ले जाएगा। पिछले मैच में क्या हुआ था, पिछले मैच का थोड़ा आपको मैं बताना चाहूंगा कि ये वाला पिछला मैच तो हाई स्कोरिंग वाला है, दिल्ली कैपिटल्स दो सौ सात पे तीन, सनराइजर्स हैदराबाद एक सौ छियासी पे आठ। लेकिन ये पुराना मैच हम कंसिडर नहीं करेंगे, मैं जुबानी बताता हूं। अब देखो सारे मैच लाइव देखने का क्या फायदा है, ये मैच पिछले वाले का लगा दिया, लेकिन मैं आपको उससे बढ़िया चीज बताने वाला हूं। अब सुनो, अभी रिसेंटली हैदराबाद वर्सेस दिल्ली का मैच हुआ था हैदराबाद में। उस मैच में क्या हुआ था मैं आपको थोड़े ग्लिम्स देने वाला हूं। उस मैच में दिल्ली ने पहले बैटिंग करके बनाए थे एक सौ चवालीस के करीब। यहां पे बैटिंग किसने अच्छी करी थी, हालांकि बीस बीस रनों के योगदान थे आ, मार्श और डेविड वार्नर के, ये योगदान आया था, 21 रन का वार्नर के बल्ले से आ गया था, 22-23 रनों का उसके बल्ले से आ गया था, मार्श के बल्ले से 34 रन मनीष पांडे के थे और अक्षर पटेल ने भी अच्छे 30 प्लस स्कोर किए थे। तो दिल्ली ने एक डिसेंट स्कोर खड़ा कर दिया। विकेट लेने वाले बॉलर्स थे भुवनेश्वर कुमार और नटराजन, और वॉशिंगटन सुंदर ने लिए थे 3 विकेट उस मैच में। फिर क्या होता है, फिर दिल्ली डिफेंड करने आता है। स्टार्ट ठीक ठाक था, लेकिन ब्रूक बहुत जल्दी आउट हो गया था, स्ट्रगल कर रहा था। 7 रन पे ही मयंक अग्रवाल और त्रिपाठी ने थोड़ा डिसेंट स्टार्ट दिया, मैच को आगे लेके गए। लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत क्या करी उन्होंने, वो स्ट्राइक रेट से नहीं खेले, मैच फंसता चला गया, मैच रोमांचक होता चला गया। उसके बाद पहले आउट हुए मयंक अग्रवाल अक्षर पटेल की बॉल पे, फिर त्रिपाठी जी भी निकल लिए। अब जैसे ही ये मैच, नॉर्किया ने भी अच्छे स्पेल डाला था, अब ये मैच आते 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 आखिरी ओवर तक आया। वॉशिंगटन सुंदर ने अच्छी बैटिंग करी, मार्करम भी जल्दी आउट हो गए थे और वॉशिंगटन सुंदर ने थोड़ा मैच बनाया अपनी हिटिंग एबिलिटीज से। हेनरी क्लासेन ने भी थोड़े बहुत छक्के मारे, फिर वो आउट हो गए। अब आखिरी तक मैच आ गया, मुकेश कुमार ने एक बढ़िया स्पेल डाला, वो लास्ट ओवर बहुत अच्छा डाला और उसके साथ दिल्ली ये मैच जीत गई। तो ये हुआ था पिछले मैच में। अब मैचअप्स की बात करते हैं। सबको पता है मैं दे रहा हूं, मैं ही अकेला दे रहा हूं इतना genuine player performance report card और मैचअप्स, और कोई दे रहा है? नहीं दे रहा, मैं हूं ना। तो सब्सक्राइब कर देना भाई जो लोग नए देख रहे हैं, दिल से दिल जोड़ने हैं हमें, प्यार मोहब्बत की बात है, सब्सक्राइब करना और हाँ लाइक कर देना। ऐसे देखो फिर वही वाली बात, एक्शन रिप्ले वाली बात बोलूंगा मैं, और लाइक करना ना भूलें। अब मैचअप्स और लाइक करना ना भूलें। फिर अगर हम मैचअप्स को देखें और लाइक करना ना भूलें तो वो वाला रिप्ले वाली बात आ जाएगी। चलो इधर चलते हैं इंटरेस्टिंग फैक्ट्स की तरफ। T twenty records, Abhishek Sharma ने दिल्ली के खिलाफ कुलदीप यादव को खेला, 2 बॉल में अपना विकेट दे दिया। ईशांत शर्मा को 3 बॉल में विकेट नहीं दिया और अक्षर पटेल को 3 बॉल में ही अपना विकेट दे दिया। अभिषेक शर्मा नहीं चलते हैं ज्यादा, वो तो खैर सबको ही पता है। हैरी ब्रूक की अगर मैं बात करूं, एनरिक नॉर्किया को अपना विकेट दे बैठे थे, 4 बॉलें खेली थी, 6 बॉलें ईशांत शर्मा की खेली, रन नहीं बना पाए, 3 रन इनके पे बनाए, 4 बॉल में 1 रन नॉर्किया की बॉलों पे बनाए और बस इनसे हुआ नहीं। उसके बाद आते हैं राहुल त्रिपाठी, मिचेल मार्श की 9 बॉलों में एक बार अपना विकेट दे चुके हैं, एनरिक नॉर्किया की 15 बॉल में अपना विकेट फेंक चुके हैं, अक्षर पटेल की 17 बॉल में अपना विकेट फेंक चुके हैं, ईशांत शर्मा 9 बॉल 14 रन एक बार अपना विकेट दे दिया, कुलदीप यादव 19 बॉल 38 रन एक बार अपना विकेट दे दिया। उसके बाद आते हैं एडन मार्करम, मार्श को कभी विकेट नहीं दिया, नॉर्किया को कभी विकेट नहीं दिया, अक्षर पटेल को 3 बॉल में 2 बार विकेट दे दिया, लेफ्ट आर्म के सामने फंसते ही फंसते हैं। ईशांत शर्मा की 2 बॉल में 1 रन है, कुलदीप यादव की 11 बॉल में 27 रन है, इन्हें मार रखा है कुलदीप भाई को। फिर आते हैं हेनरिक क्लासेन, पिछले मैच में अच्छा खेले, एनरिक नॉर्किया 16 बॉल 23 रन, अक्षर पटेल 24 बॉल में 36 रन और 9 बॉल में 8 रन मारे थे कुलदीप यादव की। उसके बाद आते हैं मयंक अग्रवाल। मयंक अग्रवाल को देखोगे तो अक्षर पटेल की 54 बॉल में 43 रन, 2 बार आउट हो चुके हैं। तो अक्षर पटेल काफी परेशान करते, पिछले मैच में भी इनफैक्ट इन्होंने ही इनका विकेट लिया था। ईशांत शर्मा की 27 बॉल में 50 रन, 14 बॉल में थे रन कुलदीप यादव की और नॉर्किया की 19 बॉल में 27 रन, मार्श की 9 बॉल में 13 रन। दिल्ली के बल्लेबाज वर्सेस हैदराबाद के बॉलर्स क्या करते हैं मैं बताता हूं।
एक बॉल के लिए एक रन बनाया। भुवी की इकतालीस बॉल में एक बार आउट हो चुके हैं, सिर्फ उनतीस रन ही बना पाए हैं। मार्कंडे की चार बॉल में छह रन, उमरान मलिक की ग्यारह बॉल में तेईस रन और मार्को यानसन की एक बॉल पे एक रन। ये है इनका आ, मामला पानी। फिर आते हैं मिचेल मार्श। टी नटराजन की चार बॉलें खेली, एक बार अपना विकेट दे बैठे, एलबीडब्ल्यू हो गए थे पिछले मैच में। भुवनेश्वर कुमार की तीन बॉल में एक रन, मार्कंडे कोई वो, वो नहीं खेले नहीं, उमरान मलिक की एक बॉल पे एक रन और मार्को एंसन की छह बॉल में उन्नीस रन। बहुत चौके मारे थे भाई, चार चार चौके मारे थे इन्हें। मनीष पांडे नटराजन की चार बॉल में चार रन, भुवनेश्वर कुमार की बाईस बॉल में चार बार अपना विकेट दे चुके हैं। मार्कंडे को एक बार अपना विकेट दिया, उमरान मलिक को विकेट नहीं दिया और वॉशिंगटन सुंदर को खेल नहीं पाया। उसके बाद आते हैं अक्षर पटेल। भुवनेश्वर कुमार को दो बार विकेट दे चुके हैं और किसी को अपना विकेट नहीं दिया। सीधी सी बात है, भुवी भी आउट होऊंगा नहीं होऊंगा। चलो अब हम थोड़े की प्लेयर्स की बात कर लेते हैं। आज एडन मार्करम का रोल बड़ा हो जाता है, वॉशिंगटन सुंदर नहीं खेल रहे हैं, बॉलिंग कराते हुए दिखेंगे, स्पिन यहाँ पे मिल सकती है आपको दिल्ली के मैदान पे। कुलदीप यादव की बात करूं तो फिर वही बताता हूं, मिडल ऑर्डर बहुत वीक है हैदराबाद का, कुलदीप यादव अपना काम करके जा सकते हैं। मयंक मार्कंडे, दिल्ली का मिडल ऑर्डर भी बहुत वीक है और अगर हैदराबाद पहले बॉलिंग कर रहा होगा तो मार्कंडे बहुत बढ़िया पिक आपके लिए हो सकते हैं। मिचेल मार्श आज बॉलिंग बैटिंग दोनों डिपार्टमेंट में से किसी एक में बड़ा करने वाले हैं, मान के चलो आपको चालीस पचास पॉइंट दे जाएंगे, ड्रीम टीम में आ जाएंगे। पिछले मैच में भी आते लेकिन इनके उसमें कैच छूट गई थी। हेड टू हेड रिकॉर्ड देखो तो डेविड वार्नर के बहुत अच्छे हैं, चार मैच में 121 रन है, लास्ट पांच टी ट्वेंटी में फॉर्म अच्छी है, दिल्ली वापसी हो रही है तो फिर स्कोर भी बढ़ा सकता है वार्नर के बल्ले से। कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शन में दिल्ली की तरफ से मिचेल मार्श, डेविड वार्नर सबसे बेस्ट ऑप्शन है और आज एडन मार्करम बैटिंग बॉलिंग से दोनों से ठीक ठाक परफॉर्मेंस देके आपको अच्छे पॉइंट देंगे। वीसी में भाई एक नाम बिल्कुल मत भूलना, चाहे यहां से राहुल त्रिपाठी हटाओ और आप चले जाओ वीसी में अक्षर पटेल के लिए। अक्षर पटेल बहुत कमाल करने वाले हैं। मयंक अग्रवाल दिल्ली के खिलाफ खेलते हैं इसलिए आप वीसी ट्राई कर सकते हैं और एनरिक नॉर्किया अगर दिल्ली पहले बॉलिंग कर रही होगी। ये है हमारे आज के सीवीसी और साथ ही साथ हम ये मैच खेलने वाले हैं MyMaster11 पर। बहुत सारे फायदे हैं, पचास हजार रुपए का एक गिव अवे है। वो लोग जो कमेंट करते हैं कि भाई मुझे थोड़े पैसे दे दो, खेलना है, मैं भी फैंटेसी में खेलना चाहता हूं, तो आपको मौका मिल गया। अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको पेटीएम कर दूं सीधे सीधे और आप कुछ भी ना करें, तो जो अपनी मदद नहीं करना चाहते उनकी तो ऊपर वाला मदद नहीं करता, हम तो आम इंसान हैं। तो मैं आपको सजेस्ट करता हूं कि पचास हजार रुपए का गिव अवे सबके सब ज्वाइन करें और खेलना चालू करें MyMaster11 पे। यहाँ पे आपको Thar, Tiago, Bullet, Activa, iPhone सारी चीजें मिलते हैं। और सबसे बड़ी बात क्या है, इंडिया का लोएस्ट कमीशन ऐप, पूरे भारत में सबसे कम कमीशन कौन ले रहा है? MyMaster11। खेलो वहां जहां फायदा हो, हार रहे हो ना दूसरे ऐप्स पे, क्या हो रहा है तुम्हारे साथ? अब चलो बहुत प्रैक्टिकल बात करते हैं, प्रैक्टिकल ग्राउंड्स पे आते हैं और आमने सामने बात करते हैं। आप हार रहे हो ना भाई दूसरे ऐप्स पे, बोलो हाँ, इसमें शर्माने वाली क्या बात है। हम भी दूसरे ऐप्स पे आ रहे हैं, जहां हम जीतते हैं हम वहां पहुंच जाते हैं। लोएस्ट कमीशन है, जीरो कमीशन के कुछ कॉन्टेस्ट है, विड्रॉल है, अनलिमिटेड जितना मर्जी आपके वॉलेट में पड़ा हो, साथ ही साथ कस्टमर सपोर्ट 100% बोनस वाले कॉन्टेस्ट है, फ्री गिव अवे चल रहे हैं, 1 करोड़ का लीडर बोर्ड है, थार जीत सकते हो, एमजी ग्लॉस्टर जीत सकते हो, एक्सयूवी 700 जीत सकते हो। कहां मिल रहा है? अगर किसी ऐप पे मिल रहा है तो मैं आपको खुला बोलता हूँ फिर वहां खेलो, लेकिन ऐसा है नहीं। मुझे पता है ना, हम रिसर्च करते हैं हमारी टीम पूरा। तो डाउनलोड करें MyMaster11, डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से, वहां से आप टैप करेंगे, डाउनलोड करेंगे, खेलना चालू करो और फिर देखो आपके रिजल्ट्स में कितना बदलाव आ जाता है। फिर देखो कि आपको कितना ज्यादा फायदा होता है। यहाँ पे सीधा फायदा आपके हाथ में ही है, ठीक है। डाउनलोड करो और अब देखते क्या रहने वाले मेरे Exchange22 के आज के बाय सेल और मल्टी बैगर पिक्स और MyMaster11 मेरी स्मॉल लीग की टीम। Exchange22 अब एक इंडिया का ऐसा प्लेटफॉर्म बनता जा रहा है जहां पे लोग ज्यादा जाने लगे हैं। क्यों जाने लगे हैं? उन्हें पता है कि भाई हमें तो पता है कौन सा प्लेयर आज हिट होगा, कौन सा फ्लॉप होगा, उस पर ट्रेडिंग करेंगे और पैसा कमाएंगे और मैच के तुरंत बाद रिजल्ट आपके हाथ में आ जाएगा। क्या गजब का ऐप है ये। डाउनलोड कैसे करना है, डिस्क्रिप्शन में इसका भी लिंक है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। Exchange22 रेफर कोड यूज करें एफ काउंसिल और साथ ही साथ यहाँ पे बाय सेल करना शुरू करें। अब इस पे मैंने ट्यूटोरियल वीडियो बना रखी है, वो आप देखोगे, आप समझ जाओगे कैसे यहाँ पे आप खेल सकते हो। तो अब यहाँ पे करना क्या है, सरफराज खान, फिलिप सॉल्ट, इनमें से किसी को हमें बाय नहीं करना है क्योंकि ये दोनों फ्लॉप हो जाते हैं, इनका कुछ नहीं पता। डेविड वार्नर के 45 बहुत ज्यादा मांगे जा रहे हैं, अवॉइड करो, हम ये भी दिमाग से खेलेंगे। मिचेल मार्श, अक्षर पटेल के 46 फिर से, लेकिन हाँ अक्षर पटेल को हम बाय कर सकते हैं, ये 50-60 पॉइंट तो देता ही है बंदा, तो अक्षर पटेल को बाय किया जा सकता है। फिर आते हैं एनरिक नॉर्किया, दिल्ली पहले बॉलिंग करेगी, मैं बाय कर लूंगा। ललित यादव को आज मैं सेल करूंगा क्योंकि सामने लेफ्टी है ही नहीं, तो ललित यादव को बॉलिंग मिलेगी नहीं। अभिषेक शर्मा को मैं ज्यादा गिनता नहीं, वॉशिंगटन सुंदर भी रूल्ड आउट हो चुके हैं। ईशांत शर्मा को हम कर सकते हैं बाय, एक विकेट की बात है और फिर फायदा मिल जाएगा। कुलदीप यादव के भी ज्यादा हो रहा है क्योंकि ये एक विकेट तो मांगते मैं मान लेता। मुकेश कुमार भी नहीं, राहुल त्रिपाठी, मयंक अग्रवाल के 34 मांगे जा रहे हैं। मयंक अग्रवाल को आप बाय कर सकते हैं क्योंकि ये 34 पॉइंट तक तो शायद दे ही जाएंगे, एक दो कैचे भी पकड़ लेंगे। अभिषेक शर्मा मैं सेल करना चाहूंगा, सेल करूंगा, रखूंगा नहीं अपने पास। हैरी ब्रूक ये भी सेल करने वाली पार्टी है, रखने वाली पार्टी नहीं है। Marco Jansen, Aiden Markram, Aiden Markram के 45 मांगे जा रहे हैं, तो क्या हम यहां पे रिस्क ले सकते हैं सेल करके? बिल्कुल ले सकते हैं। और क्या क्या प्लेयर है भाई यहाँ पे? भुवी, वॉशिंगटन, वॉशिंगटन तो खेल नहीं रहे तो आप सेल और बाय कुछ नहीं कर सकते। मयंक मार्कंडे, आप नटराजन को बाय कौन से केस में कर सकते हो? जब पहले बॉलिंग कर रही होगी हैदराबाद और सेम सिनेरियो जाता है मयंक मार्कंडे के लिए। तो ये है मेरे आज के बाय सेल पिक्स। एक बार मल्टी बैगर में देखते हैं, मल्टी बैगर में मैं किसके लिए जाऊं यार? Mitchell Marsh, David Warner, Axar Patel, ये तीन के लिए मैं जाऊंगा मल्टी बैगर में। सॉल्ट के लिए भी नहीं जाऊंगा, मनीष, देखो डेविड वार्नर के शेयर होल्ड कर लूंगा, मिचेल मार्श के मैं होल्ड कर लूंगा और अक्षर पटेल, ये ही ठीक है, लेकिन अक्षर पटेल पे आपको ज्यादा नहीं मिलेगा, ओनली वन टाइम रिटर्न मिल रहा है, ये थोड़ी देखने वाली बात है। तो मिचेल मार्श, डेविड वार्नर, इनमें से किसी को होल्ड करो, बहुत ज्यादा फायदा आपको मिल सकता है। चलो अब बनाते हैं हमारी स्मॉल लीग की टीम MyMaster11 पे। जिसने Exchange22 डाउनलोड नहीं करा कर सकते हैं आप दिए गए लिंक से, जो डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल रखा है। आपके सामने लाइव ऐप खोलेंगे, साथ में टीम बनाएंगे। जब साथ में टीम बनाते हैं तो बहुत मजा आता है, आपको भी सीखने को मिलेगा और मेरे कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स हैं जो आप हाथों हाथ समझ जाएंगे। तो MyMaster11 पे लीडर बोर्ड आपके सामने खुल गया है। यहाँ पे मैच होने वाला है ये दिल्ली वर्सेस हैदराबाद का। मैच निकालेंगे पहले, देखो सारे मैच अवेलेबल है यहाँ पे, T10 हो चाहे T20 हो, फिर चाहे ये KCC फ्रेंडली लीग, UAE के मैच चल रहे हैं ओमान से, ये भी अच्छे मैच है। सुबह सुबह होते हैं, उठना पड़ता है, लेकिन ये मैचेस अच्छे हैं। Sri Lanka women versus Bangladesh women का मैच है कल 9:30 बजे, ये तो मैं खेलने वाला हूँ 200%, क्योंकि वुमेन के मामले में थोड़ा अपना हाथ मजबूत है। दिल्ली वाला मैच ढूंढ लेते हैं एक बार। पाक न्यूजीलैंड का ओडीआई, ये भी आप खेल सकते हैं। आ गया दिल्ली वाला मैच। तो सारे मैच यहाँ पे अवेलेबल है। टीम बनाते हैं, टीम में कीपर बहुत, मैं जा रहा हूँ सॉल्ट के लिए क्योंकि ओपन कर रहे हैं, मैं इसमें कंफ्यूज नहीं हूं, मैं सॉल्ट के लिए ही जाऊंगा। डेविड वार्नर, मयंक अग्रवाल, अब तीसरा बैट्समैन या तो आप हैरी ब्रूक लो या मनीष पांडे लो या फिर त्रिपाठी। कंफ्यूज हो गए, इसे आखिरी में सॉल्व करेंगे, ऑलराउंडर पे चलते हैं। Axar Patel, Mitchell Marsh, Aiden Markram, ये तीनों हमें उठाने ही उठाने हैं। बॉलिंग में हम लोग जाएंगे एनरिक नॉर्किया के लिए, कुलदीप यादव, टी नटराजन ले सकते हैं और ले सकते हैं मयंक मार्कंडे को, या मयंक मार्कंडे, ये चेस करने पे डिपेंड करेगा। अगर पहले बॉलिंग कर रही होगी ना दिल्ली तो मयंक मार्कंडे नहीं लेंगे, हैदराबाद बॉलिंग कर रही होगी तो भुवी, मार्कंडे, नटराजन, इन तीन में से दो बॉलर हम उठा सकते हैं। तो एक बॉलर सिचुएशन पे डिपेंड करेगा कि कौन सी टीम पहले बॉलिंग कर रही है। तो अब बैट्समैन में मैं जाऊंगा, मुझे पता है ब्रूक फ्लॉप प्लेयर है भाई, कभी चलता है कभी नहीं चलता है, तो त्रिपाठी को लेके हम सेफ हो जाते हैं। ये है हमारी आज की टीम। इसमें मैंने बताया ना आपको, भुवनेश्वर कुमार डाल लेंगे अगर हैदराबाद पहले बॉलिंग कर रही होगी। मार्को एंसन लेने का भी कुछ ज़्यादा फायदा नहीं है, ये पिच इतना ज़्यादा शायद उन्हें ना दे स्मॉल लीग में। कैप्टन बहुत सॉर्टेड है, Mitchell Marsh, vice captain Axar Patel या डेविड वार्नर में से किसी एक को आप बना सकते हैं। ये रहने वाली है मेरी आज की टीम। इसमें कोई भी चेंज हुआ, इसमें कोई भी अपडेट हुआ तो आपको कहां पता चलेगा? टेलीग्राम चैनल पे। ज्वाइन कैसे करना है फिर से बता रहा हूं, सब प्लीज ज्वाइन कर लेना, आपके फायदे के लिए बात है। मैं नहीं चाहता बाद में आके कोई बोले भाई आपकी फाइनल टीम तो हमें मिली ही नहीं। मिलेगी कैसे, टूटेगी कैसे? अंबुजा सीमेंट से जो बनी है। तो अभी जाएं डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से ज्वाइन कर लेना टेलीग्राम चैनल। जिस भाई ने अभी तक नहीं करा सब्सक्राइब कर दो यार, कर दो। चलो अब इससे ज़्यादा क्या बोलूँ, मुझे पता है आप लोग कर दोगे। और टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना।